Hello friends, welcome to xmart creator. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके भी मोबाइल में फेसबुक ऐप है जो ओपन नहीं हो रहा है या चल नहीं रहा है तो आप उसे कैसे ठीक कीजिएगा। अगर आपके मोबाइल में फेसबुक ऐप है जो ओपन भी हो जाता है लेकिन वहां पर जो फेसबुक पेज है जो वहां पर चल नहीं रहा है, इंटरनेट का प्रॉब्लम हो रहा है, तो उसे आप कैसे ठीक कीजिएगा। तो इसे ठीक करने के लिए आप सिंपली इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा और कोई भी स्टेप है जो मिस नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो फेसबुक ऐप को ठीक करने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में सेटिंग को ओपन करना होगा। सेटिंग के ओपन होने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आना है, जहां पर आपको ऐप एंड परमिशन का ऑप्शन है जो मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको ऐप मैनेजर में आ जाना है। ऐप मैनेजर में आने के बाद आपके मोबाइल में जितने भी ऐप है सारे आपको यहाँ पर शो होने लगेंगे। तो आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आना है, जहाँ पर आपको फेसबुक है जो मिल जाएगा, तो उसे आपको ओपन कर लेना होगा। तो आपको क्या करना है, पहले स्टोरेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर क्लियर कैच कर देना है और क्लियर डाटा भी कर देना होगा। उसके बाद आपको यहाँ से बैक आना है और बैक आने के बाद आपको नीचे में ऑप्शन देखने को मिलेगा परमिशन का, तो आपको इस पर ही क्लिक कर लीजिएगा। तो उसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ पर जो भी परमिशन है जैसे माइक्रोफोन का है, स्टोरेज का है, आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पर अलाउ कर देने होंगे। और बैक आने के बाद आपको इसे रिसेंट से हटा देना है और उसके बाद आपको क्या करना है, अपने मोबाइल के सेटिंग को ओपन फिर से करना होगा। और फिर से ओपन करने के बाद आपको सिम एंड मोबाइल नेटवर्क पर एक क्लिक करना है। जिस भी सिम का आप डाटा यूज कर रहे हैं आपको उस सिम को सेलेक्ट करना है। और उसके बाद आपको क्या करना है, नीचे में एक्सेस पॉइंट नेम पर एक क्लिक करना होगा। और उसके बाद आपका यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेगा रीसेट टू डिफ़ॉल्ट का, तो आपको एक बार रीसेट टू डिफ़ॉल्ट कर देना है। और उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से फिर से बैक आना है और आपको इसे रिसेंट से हटा देना है। तो आप क्या कीजिएगा, एक बार अपने डाटा को बंद करके फिर से ओपन कर लीजिएगा। तो ये सारे सेटिंग करने के बाद आपको क्या करना है, आपको फिर से अपने मोबाइल में फेसबुक ऐप को ओपन करना होगा। तो फेसबुक ऐप के ओपन होने के बाद आपको अपनी आईडी को फिर से यहाँ पर लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपके मोबाइल में फेसबुक ऐप है जो चलने लगेगा और ओपन भी हो जाएगा और नेटवर्क की जो भी इशू थी सारे ये प्रॉब्लम है जो सॉल्व हो जाएगी। तो इस तरह से आप भी अपने मोबाइल में फेसबुक ऐप जो ओपन नहीं हो रहा है उस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं और उसे यूज कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।